नमस्कार दोस्तों, मैं Mahesh Patidar Kalyani IAS academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि हम partnership पढ़ रहे हैं, मैंने आपको उस पर दो वीडियो हमने बना दिए हैं। पहले वीडियो में मैंने आपको यही बताया था कि बेसिक है, इसको अच्छे से समझिएगा, और जो भी है वो रेशो बेस्ड है, तो आपको इसमें पढ़ने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए, क्योंकि रेशो के ऊपर हमने लगभग छः से सात वीडियो हमने पढ़े हैं। तो इसमें पूरा आपका रेशो का ही काम चलेगा। रेशो अगर अच्छे से आता है तो आपको यहाँ पर कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बस हम इसमें क्या कर रहे हैं तो नए नए टाइप को हम देखते जा रहे हैं। तो आइए हम आगे के सवालों को डिस्कस करते हैं। आज का पहला सवाल है आपका, ए बी और सी आपस में एक साझेदारी व्यवसाय में कुल सैंतालीस हजार रुपये की पूंजी निवेश करते हैं। कुल मिलाकर कितना निवेश कर रहे हैं? सैंतालीस हजार रुपये। यदि ए ने बी से सात हजार रुपये अधिक तथा बी ने सी से पाँच हजार रुपये अधिक निवेश किया तो सैंतालीस सौ रुपये के कुल लाभ में सी का हिस्सा ज्ञात करें। यहां पर क्या किया इसने, आपको ए बी सी का अलग-अलग हिस्सा नहीं बताया है। ए बी सी का जो अलग-अलग हिस्सा है वो आपको अभी डायरेक्ट नहीं बता रहा है, बता तो रहा है लेकिन डायरेक्ट नहीं। इसने बोला है कि ए जो है, ए ने बी से सात हजार रुपये अधिक निवेश किया। कभी भी ऐसे सवालों में जब भी रिलेशन वाले सवाल होते हैं, हमेशा ध्यान रखो कि सबसे कम कौन है या फिर सबसे छोटा कौन है या सबसे कम कौन निवेश कर रहा है। सभी के लिए बता रहा हूं, केवल यहां के लिए नहीं, हर चैप्टर के लिए बात कर रहा हूं। सबसे कम वैल्यू किसकी है उसे पकड़ लो, वहां से आपको रेशो मिल जाएगा या फिर वहां से एक लिंक मिल जाएगी कि अगले वाले का पार्ट क्या बनेगा। यहां सबसे कम कौन निवेश कर रहा है, तो ए ने तो बी से ज्यादा किया है, बी ने सी से भी ज्यादा किया है, मतलब सी निवेश कर रहा है कितना, एक्स। अब अब सी जितना निवेश कर रहा है, बी ने उससे पांच हजार रुपए ज्यादा निवेश किए हैं। बी क्या कर रहा है, उससे पांच ज्यादा, मतलब इतना तो कर ही रहा है लेकिन पांच उससे ज्यादा है। और ए क्या कर रहा है, तो ए ने बी से भी सात हजार रुपए ज्यादा निवेश किया है। ये इंपॉर्टेंट है इसके अंदर कि ए जो है वो इतना तो कर ही रहा है, कितना, जितना बी कर रहा है, लेकिन इसके अलावा वो सात हजार रुपए और निवेश कर रहा है। तो कुल मिला के निवेश कितना कर रहा है, तो अगर आप इसको देखोगे तो एक्स प्लस बारह हजार रुपए यहां पर ए निवेश कर रहा है। बी कितना कर रहा है, तो बी की अगर बात करें हम तो बी कर रहा है आपका एक्स प्लस पांच हजार रुपए और सी कितना कर रहा है, एक्स रुपए। समझ में आया? या फिर यहां लिखता हूं ऊपर एक बार क्लियरली, थोड़ा ढंग से आपको क्लियर हो जाएगा कि ए बी और सी हैं, कि ए ने बी ने, सॉरी सी अगर एक्स करता है तो बी ने सी से पांच हजार रुपए ज्यादा निवेश किया है, तो ये हो जाएगा आपका एक्स प्लस पांच हजार रुपए। ए ने बी से भी सात हजार रुपए ज्यादा निवेश किया है, तो ए जो कर रहा है वो कितना निवेश कर रहा है, तो ए कर रहा है आपका एक्स रुपए तो कर रहा है, एक्स रुपए तो कर रहा है, उसमें पांच हजार रुपए जो बी कर रहा है वो, मतलब बी का हिस्सा तो उसने निवेश किया लेकिन उससे भी सात हजार रुपए ज्यादा निवेश कर रहा है। तो ए का जो टोटल निवेश है वो कितना है, एक्स प्लस बारह हजार, इसका कितना है तो एक्स प्लस पांच हजार, और ये कितना है एक्स। और ये जो टोटल अमाउंट है इन सभी को अगर आप ऐड करते हो तो ये बराबर हो जाता है किसके, सैंतालीस हजार रुपए के। तो यहां से आपको एक्स का मान मिलेगा। कुल मिला के इसने क्या किया है, तो जो निवेश का जो पैसा है, जो निवेश है उसको इसने डायरेक्ट नहीं बताया है, वो आपको इक्वेशन के थ्रू उसमें आंसर बताने का बोल रहा है। तो आप इसको जब सॉल्व करोगे तो ये तो हो जाएगा आपका तीन एक्स और ये कितना होगा सत्रह हजार बराबर सैंतालीस हजार। तो यहां से आपको तीन एक्स बराबर कितना मिल जाएगा, सत्रह अगर उधर जाके माइनस होता है तो कितना बचेगा ये तीस हजार रुपये। तो एक्स बराबर कितना आ गया दस हजार। तो अब अगर आपसे कहा जाए कि ए, बी और सी का हिस्सा क्या होगा, तो सी ने इन्वेस्ट किया दस हजार रुपये, क्योंकि एक्स का मान कितना है दस हजार, बी उससे पांच हजार ज्यादा मतलब पंद्रह हजार, और सी जो है वो कितना कर रहा है, ए जो कर रहा है वो कितना कर रहा है, सी से बारह हजार रुपये ज्यादा, तो सी तो दस हजार कर रहा है, अगर बारह ज्यादा मतलब बाईस हजार रुपये। तो यहां से आपको इनका एक्चुअल जो इन्वेस्टमेंट है वो आपको यहां पर समझ में आएगा। ठीक है, अब इसको जब सॉल्व करोगे, अब इसने समय कुछ नहीं दिया है, ध्यान रखना, समय कुछ भी नहीं दिया है। समय आपको जो मानना है मान लो, एक मानोगे तो भी वही बात है, दो साल दो महीने पंद्रह महीने डेढ़ महीने कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो आपस में क्या होगा कैंसिल होगा, क्योंकि समय सभी का बराबर है। बराबर है मतलब लिखने की आपको जरूरत नहीं है। आप सीधे सीधे इसको सॉल्व करोगे तो तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो जाएगा। जब आप इसको देखोगे तो इसका रेशियो जो बन रहा है वो क्या बन रहा है आपका, ए अनुपात बी अनुपात सी, तो ये है बाईस रुपए, ये कैंसिल नहीं होगा, ध्यान रखना कैंसिल नहीं हो रहा है, सेम रहेगा, और दस रुपए। तो कुल ऐड करने पर कितना बनेगा फोर्टी सेवन, और यही फोर्टी सेवन सवाल आपको कितना दे रहा है सैंतालीस सौ रुपये। तो एक रेशियो बराबर सौ रुपये। किसका पूछा है आपसे, सी का हिस्सा कितना है, तो सी कितना है यहां पर दस रुपए, सी कितना है दस रुपए, तो यहां गुणा जब करोगे सौ का तो यह आ जाएगा आपका एक हजार रुपए।
तो ये आपका सी का हिस्सा है। तो आंसर होगा आपका एक हज़ार रुपये, मतलब ए। इसके अंदर ये वाला थोड़ा सा कैलकुलेशन उन्होंने एक्स्ट्रा डाल दिया है। तो कहीं भी घूमो फिरो लेकिन आना इसी रेशियो पर है, बस वो बनाने का तरीका अलग अलग रहेगा। बढ़ते हैं आगे, ये आपको समझ में आ गया होगा। अगला सवाल देखते हैं। ए चालीस हजार रुपये छः महीनों के लिए लगाता है, जबकि बी पचास हजार रुपये कुछ महीनों के लिए लगाता है। बी को कुल लाभ का पाँच बटे सात भाग प्राप्त होता है, तो बी कितने समय के लिए पूंजी लगाता है? इसमें क्या किया इसने, अगर आप इसको इक्वेशन के रूप में अगर जमाओगे तो ए ने चालीस हजार रुपये लगाए कितने महीने के लिए? छह महीने के लिए। और बी ने पचास हजार रुपये लगाए कितने समय के लिए, तो वो आपको नहीं बताया। क्या बोला उसने, बी ने पचास हजार रुपये लगाए कुछ महीनों के लिए। अब वो बोल रहा है कि बी को कुल लाभ का पांच बटे सात भाग प्राप्त हो रहा है, तो ये जो लाभ का मतलब यहां बता रहा है, तो बी को कितना मिल रहा है, पांच बटा सात, कुल लाभ का पांच बटे सात है। तो ध्यान रखना कि फ्रैक्शन जो दिया जाता है उसका मतलब ये होता है कि नीचे जो वैल्यू है वो टोटल है। तो सात में से पांच रुपए बी को मिल रहा है, तो ए को कितना मिल रहा होगा, दो रुपए। आप इसको एक में से अगर माइनस भी करोगे तो भी दो बटे सात ही आएगा। तो ध्यान रखो ये जो फ्रैक्शन होता है उसका मतलब नीचे जो है वो टोटल वैल्यू और ऊपर है वो करंट वैल्यू जो उनको दे रहे हो। तो सात में से पांच रुपए बी को मिला है तो बचा कितना है, दो रुपए बचा है। तो दो रुपए किसको मिलेगा, ए को मिलेगा। तो ये जो पैसा जो प्रॉफिट जो मिल रहा है ना, इसका जब आप रेशियो निकालते हो तो इसको जब आप रेशियो में लिखोगे तो क्या ये पांच दो नहीं हो जाएगा, सात से सात कैंसिल हो जाएगा। तो ए अनुपात बी कितना आ जाएगा आपका, दो अनुपात पांच आ जाएगा। रेशियो में जब लिखोगे तो ये सात से सात क्या होगा, कैंसिल होगा। और अगर ये कैंसिल हुआ तो क्या बचेगा, दो और पांच, तो ए बी का अनुपात दो अनुपात पांच हो गया। तो सवाल के अंदर इनका जब आप रेशियो निकाल रहे हो तो वो आपको कितना दे रहा है, दो अनुपात पांच दे रहा है। आया समझ में क्या किया हमने? तो यहां हमने किया कुछ नहीं, सीधा सीधा सा है। जो प्रॉफिट का रेशियो है, अगर बी को पाँच बटे सात मिल रहा है तो ए को कितना मिलेगा, तो सीधा सा है, आप क्या करोगे, एक में से माइनस करोगे। प्रॉफिट हम एक मानते हैं तो एक में से पाँच बटे सात जब माइनस करोगे तो ये हो जाएगा सात एकम सात माइनस पाँच बटे सात, तो बचा हुआ पार्ट कितना आ गया, दो बटे सात। तो इतना करने की जरूरत पड़ कहाँ रही है, जब मैंने आपको बोल दिया है कि नीचे जो वैल्यू लिखी है वो टोटल वैल्यू है, सात क्या है, टोटल है। टोटल में से पांच रुपए बी को मिल रहा है तो बचा कितना, दो रुपए, वो दो रुपए किसे मिल जाएगा, ए को। तो रेशियो क्या बना, दो अनुपात पांच। अब ये अनुपात कब आ रहा है, जब आप इसको इस तरीके से सॉल्व करते हो। तो जब आप कैंसिल करोगे तो जीरो से जीरो तो कैंसिल हो जाएगा, पांच से पांच कैंसिल, दो से ये तीन बार, तो टी बराबर कितना आएगा, बारह महीने।
ये आपका आंसर है। अभी तक हम जो निकाल रहे थे रेशियो वो उसने पहले दिया है, और अभी तक जो हम जो वैल्यू दे रहे थे वो उसने सवाल में पूछ लिया है। इसको देने का तरीका क्या हो सकता है एक और, कि ए और बी का जो हिस्सा है वो दो अनुपात पाँच के अनुपात में है, मतलब सीधे सीधे ये रेशियो आपको दे सकता है। तो इसमें आप या तो आपको सॉल्यूशन करना पड़ सकता है, तो सॉल्यूशन करने का मतलब नहीं आप एक में से माइनस करने बैठ जाओ। इस तरीके से लिखने का मतलब ये टोटल है सात रुपये, जिसमें से पाँच बी को दिए हैं तो ए को कितना दिया होगा, दो रुपये। ये ध्यान रखो। हम बटे में सात क्यों नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि सात तो वापस कैंसिल हो जाएगा। आप बटे सात रखोगे तो नीचे के साथ से सात वापस कैंसिल हो जाएगा। क्लियर है? बढ़े आगे। अगला है आपका, ए और बी ने कोई बाड़ा दस महीनों के लिए किराए पर लिया। ए उसमें सौ रुपये, सौ गायें आठ महीनों के लिए रखता है, बचे हुए महीनों के लिए बी ने उसमें कितनी गायें रखे अगर वह ए का तीन बटे दो गुना पैसे देता है। ये सवाल आपको देख के ऐसा लग रहा होगा कि ये इन्वेस्टमेंट तो नहीं है। मैंने आपको पहले वीडियो में एक बात बताई थी कि जो साझेदारी है वो कई जगह होती है, तो यहाँ साझेदारी कैसी है, तो ये रेंट वाली साझेदारी है। जैसे मैंने रूममेट्स का एग्जाम्पल आपको दिया था, तो यहाँ पर जो आप साझेदारी ले रहे हो वो इस तरीके से ले रहे हो कि आपकी गाय को आप वहाँ रख रहे हो, मतलब उस बाड़े की सुविधा का यूज कर रहे हो। तो यहाँ आपको प्रॉफिट नहीं होगा, आपको उल्टा जो पैसा आप दे रहे हो उसके बदले में आपको सुविधा मिल रही है, तो आप उस सुविधा का यूज कर रहे हो। तो इसमें यह सवाल कई बार कंफ्यूजन पैदा कर देता है स्टूडेंट के दिमाग में, ये है क्या आखिर, क्योंकि ये जैसा आपको दिख रहा है उस हिसाब से कई सारे स्टूडेंट इसको टाइम एंड वर्क का जो मिश्र समानुपात है उसके अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करने बैठ जाते हैं। तो इसको समझा, समझना ढंग से कि ए और बी ने क्या किया है, तो एक बाड़ा दस महीनों के लिए किराए पर लिया है। अब उसमें किराए पर लिया है तो ए और बी क्या करेंगे, सुविधा का यूज करेंगे। तो ए ने क्या किया, सौ गाय को वहां पर रख दिया। मान लो कि इसमें ए और बी ने किराए पर नहीं लिया, इन गायों ने किराए पर लिया है, ये गायें वहां पर किराए से ले रही है। सौ गायें वहां पर आठ महीने तक किराए पर रही। फिर क्या किया, तो पूछ रहा है कि बी जो है बचे हुए महीनों के लिए, अब ये ध्यान रखना कि बचे हुए महीनों के लिए भी क्या है यहां पर, तो बचे हुए महीने कितने हैं, दस महीने टोटल थे, जिसमें से आठ महीने तक ए ने यूज किया है उस बाड़े को, तो बचा कितना है, केवल दो महीने। तो आपसे यह पूछ रहा है कि ये जो है वो कितनी गाय यहां पर रखे कि बी जो है वो ए से कितना पैसा दे रहा है, तो ए का तीन बटे दो गुना पैसा अगर दे, मतलब यदि बी जो है वो ए से तीन बटे दो गुना, आप ये मान के चलो रेंट दे रहा है, टोटल जो रेंट है वो उसमें तीन बटा दो गुना रेंट वो दे रहा है। तो रेंट जो है वो पहले आप ये देख लो कि बी ने कितना रेंट दिया है, तो बी ने दिया है ए का तीन बटा दो गुना, तो यहाँ अगर आप बी और ए का रेशियो देखोगे तो बी बटे ए क्या हो जाएगा, तीन बटा दो हो जाएगा। मतलब ए ने दो रुपए दिया था और बी ने तीन रुपए दिया था, तो ए जो है वो रेंट कितना दे रहा है, दो रुपए, बी कितना दे रहा है, तीन रुपए। तो आपसे वो यही पूछ रहा है कि अगर बी ए से तीन गुना, तीन बटे दो गुना पैसा अगर देता है तो यहां पर बी कितनी गायें रखें कि उसका जो पैसा दिया हुआ है वो उसका पूरी तरीके से क्या हो जाए, यूज हो जाए। तो आपको केवल यहां पर ध्यान रखना है कि ए कितना रुपए दे रहा है, दो, और बी कितना दे रहा है, तीन रुपए। सॉल्व जब करोगे तो ये हो जाएगा आपका दो से कैंसिल हो जाएगा चार बार और दो से ये दो बार। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो x बराबर तीन का गुणा होगा तीन दूना छः, मतलब छह सौ गायें। बी वहां पर छह सौ गायें जो है वो रख सकता है अगले दो महीने तक। तो इस सवाल को ध्यान रखना कि ये जो सवाल है आपका ये partnership का सवाल है, ना कि ये आपका टाइम एंड वर्क का सवाल है। बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है जब ये सवाल आपके दिमाग में आता है। बढ़े आगे, ये आपको समझ में आ गया होगा। मैंने जो partnership का मतलब समझाया था उसमें वो इसके अंदर छिपा हुआ है। अगला है आपका ए बी और सी उन्नीस हजार रुपये में एक बाड़ा किराए पर लेते हैं, जिसमें ए बारह गायें आठ महीनों के लिए, बी दस गायें छः महीनों के लिए और सी तीस गायें दस महीनों के लिए रखता है। और किराया उसने टोटल आपको कितना बता दिया है, उन्नीस हजार रुपये। तो ये बोल रहा है कि सी को कुल कितना किराया देना होगा। वही इन्वेस्टमेंट वाला काम हो गया। इसको जब सॉल्व करोगे तो आप कैंसिल कर लो, किससे कैंसिल हो रहा है आपका, ये दो से हो रहा है, दो से कर लो, दो से कितना हो जाएगा, तो दो से चार बार, दो से तीन बार, दो से पांच बार। अभी भी कैंसिल हो रहा है, कैंसिल करो या फिर गुणा कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। बारह चार अड़तालीस, आप गुणा अगर करोगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर अड़तालीस, ये हो जाएगा तीस और ये हो जाएगा डेढ़ सौ। अब इसको चाहो तो कैंसिल कर लो, छः से हो जाएगा छः आठ अड़तालीस, छः पंजे तीस और छः दूना बारह और छः पंजे तीस। ए बी और सी का जो किराए का अनुपात है आठ अनुपात पाँच अनुपात पच्चीस है। अब उसने कितना बताया आपको, उन्नीस हजार रुपये वो टोटल किराया दे रहे हैं। तो यहाँ जब ऐड करोगे तो कुल मिला के किराया कितना हो रहा है, अड़तीस रुपये। और यही अड़तीस रुपये सवाल आपको कितना बता रहा है यहाँ पर, उन्नीस हजार रुपये। तो एक रेशियो बराबर कितना आ जाएगा, तो यह आएगा आपका पाँच गुना, मतलब पाँच सौ रुपये। यदि एक रेशियो बराबर पाँच सौ है तो सी को कितना मिलेगा, पच्चीस गुणा में पाँच सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी कि बारह हजार पाँच सौ रुपये यहाँ पर सी को देना पड़ेगा।
तो रेशो को पकड़ो, किसका रेशो है वो सवाल आपको खुद बता देगा, क्योंकि वो किराया दे रहा है तो किराए का रेशो है, अगर प्रॉफिट है तो प्रॉफिट का रेशो है। ठीक है, ये तो सिंपल था, सबसे सिंपल सवाल जो बेसिक हमने पहले दो तीन सवाल किए थे वैसे ही सवाल है, बस ये थोड़ा सा लैंग्वेज बाड़े वाला दिया है इसने, तो मैंने इसको इसके साथ करवा दिया है। बढ़े आगे, अगला है ए कुल पूंजी का एक बटे चार भाग बारह महीनों के लिए, बी एक बटे तीन भाग छः महीनों के लिए और शेष पूंजी सी बारह महीनों के लिए लगाता है। यदि कुल लाभ पैंतालीस हजार रुपये हो तो बी का हिस्सा क्या होगा। अब इसको थोड़ा सा ढंग से समझना, दो तरीके से बनता है ये सवाल, ए बी और सी है। ए ने कुल पूंजी का एक बटे चार भाग बारह महीनों के लिए, बी ने कुल पूंजी का एक बटे तीन भाग छः महीनों के लिए और सी ने शेष पूंजी बारह महीनों के लिए लगाई। अब बात करते हैं कि सी की पूंजी कितनी है। तो इसमें अगर सी की पूंजी आप निकालते हो तो दो तरीके हैं, मैं दोनों बता रहा हूं, लेकिन उसमें जो आपको यूज करना है एग्जाम में वो कौन सा है, तो पहले आप इसको बेसिक वाला तरीका इसका समझ लो कि सी का भाग अगर आपको निकालना है तो हम पूंजी मान लेते हैं टोटल एक रुपये था, उस एक रुपए में से एक बटे चार तो ए ने लगा दिया, एक बटे तीन बी ने लगा दिया, तो शेष कितना बचा, तो एक माइनस एक बटे चार प्लस एक बटे तीन, तो एक माइनस गुणा जब करोगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा बारह, तीन चार बारह और चार तिया बारह मतलब सात बटे बारह, तो एक माइनस सात बटे बारह मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर सात बारह माइनस सात आएगा जो कि बनेगा पाँच बटे बारह। तो सी का जो हिस्सा है वो कितना आएगा पाँच बटा बारह। तो सी का हिस्सा निकालने के लिए इतनी कैलकुलेशन आपको यहाँ पर करना पड़ेगी। ये तो इसका पहला तरीका हुआ। ये निकलने के बाद आपको क्या करना है, केवल इसको सॉल्व ही करना है। अगर सॉल्व करोगे तो ये चार से तीन बार, तीन से दो बार, बारह से बारह कैंसिल, यहाँ पे रेशियो आपको डायरेक्टली मिल जाएगा। मैं बता देता हूँ, रेशियो मिलेगा चार तिया बारह, तीन दूना छः और बारह से बारह कैंसिल, तो ये बनेगा तीन अनुपात दो अनुपात पाँच। ये रेशियो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। लेकिन इसमें होता क्या है, जैसे यहाँ पर ये तो डायरेक्ट कैंसिल हो रहा है, मान लो यहाँ पर बारह महीने की बजाय उसने अगर यहाँ पर सात महीने दे दिया होता, बारह महीने की बजाय अगर सात महीने दिया होता तो ये फ्रैक्शन में चला जाता। फ्रैक्शन में जाएगा, फिर आप उसका एलसीएम लोगे, गुणा करोगे, फिर परफेक्ट नंबर में कन्वर्ट करोगे। कुल मिलाकर जो रेशियो के अंदर मैंने बेसिक तरीका बताया था वो आपको यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा। तो आपको ये तरीका यहाँ पर यूज़ नहीं करना है, ये वाला फ्रैक्शन निकालने का ये जो तरीका है ये यूज़ नहीं करना है। आपको अच्छा लगे इससे कर सकते हो तो आप करो, कोई दिक्कत नहीं है, ये रेशो आपको मिलेगा। कौन सा तरीका यूज़ करना है तो वो समझो।
आपको क्या करना है, यहां पर जो भी आप वैल्यू यहां पर लिख रहे हो, जैसे ए, बी और सी, जो आपका ये पार्ट वो दे रहा है कि ए ने एक बटे चार पार्ट लगाया, बी ने एक बटे तीन लगाया, तो सी कितना लगाएगा। सीधा सा तरीका होता है कि जो बटे में संख्या दी है एक बटे चार, एक बटे तीन, ये लगा रहा है बारह महीनों के लिए, ये लगा रहा है आपका छह महीनों के लिए और ये लगाएगा बारह महीनों के लिए। तो अगर आपको इनका भाग निकालना है तो सीधा सा तरीका ये होता है कि नीचे जो संख्या दी है ना इसका एलसीएम ले लो, चार और तीन, ये चार और तीन है, इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो जो आप एलसीएम ले रहे हो इसका एलसीएम क्या होगा आपका बारह, और जो आपने एलसीएम लिया है उस एलसीएम का गुणा कर लो इसके साथ। अब क्या होगा वो समझना। टोटल जो पैसा है, टोटल जो पूंजी है वो हमने कितने रुपए मान ली है, बारह रुपए। तो बारह रुपए का एक बटे चार, बारह रुपए का एक बटे चार कितना हो जाएगा ये, तो चार से तीन बार, मतलब कितना रुपए हुआ, तीन रुपए। तीन से चार बार कितना हो गया, चार रुपए। तो ए और बी ने मिलकर बारह रुपए में से टोटल सात रुपए लगा दिए। चार और तीन कितना हो गया, सात हो गया। हम टोटल पूंजी बारह रुपए मान रहे हैं, बारह में से सात रुपए लगा चुके हैं, तो सी कितना लगाएगा, पांच रुपए। तो यहां पर आपकी कैलकुलेशन कभी भी फ्रैक्शन में नहीं जाएगी। क्या किया है तो फिर समझ लो, हमने यहां पर इन दोनों का जो बटे में संख्या है उसका एलसीएम लिया, उस एलसीएम का गुणा हम इसी के साथ कर देंगे। जब गुणा करोगे तो गुणा करने पर जो वैल्यू कैंसिल होकर बचेगी वो उनका इन्वेस्टमेंट है। जैसे यहां पर क्या बचा आपका, तो हमने चार से गुणा किया तीन, चार से भाग दिया हमने तीन, तीन से भाग दिया चार, तो जो बचा है वही आपका यहां पर इन्वेस्टमेंट है। तो ये आपको समझ में आया होगा मैंने एलसीएम लेके क्या किया, तो एलसीएम लेके मैंने सभी के साथ गुणा किया, जितनी राशि वो लगा रहे हैं। तो यहां ए ने कितना लगाया है, तो ए लगा रहा है यहां पर तीन रुपए, ए कितना लगा रहा है तो एक बटे चार, फिर समझ लो एक बटे चार किसका, बारह का, तो बारह का एक बटे चार मतलब कितना हो गया, चार तिया बारह, मतलब ये लगा रहा है तीन रुपए। और बी कितना लगा रहा है तो एक बटा तीन, तो बारह का एक बटा तीन कितना हो जाएगा, चार रुपए। तो सी कितना लगाएगा, तो टोटल ही हमारे पास कितना है, बारह है, तो बारह में से चार और तीन सात रुपए तो दोनों ने मिलकर लगा दिया है, तो सी लगाएगा पांच रुपए। तो बस यहां से सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा छह से दो बार, छह से एक बार और छह से दो बार। अभी भी अगर चाहो तो ये कैंसिल हो रहा है, या फिर आप इसको यहां पर कैंसिल कर लो। दो से तीन, दो से दो, दो से पांच, मतलब ए अनुपात बी अनुपात सी जो है वो कितना है, तीन अनुपात दो अनुपात पांच। और प्रॉफिट कितना बताया है, पैंतालीस हजार रुपये। इसे जब ऐड करोगे कितना आ जाएगा, तीन दो पाँच और पाँच दस। कुल जो पैसा है ये आपको समझ में आ गया है, मैं इसको रब कर रहा हूँ। टोटल जो हमारा प्रॉफिट हो रहा है वो कितना हो रहा है, दस रुपए, और इसी दस का मान सवाल आपको पैंतालीस हजार रुपये बता रहा है। तो एक रेशो बराबर कितना आ जाएगा, पैंतालीस सौ रुपये।
किसका पूछा है, बी का हिस्सा क्या होगा, तो बी का हिस्सा जब निकालोगे तो ये हो जाएगा पैंतालीस दूना नब्बे, यानी कि नौ हज़ार रुपये बी का प्रॉफिट होगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, मैंने तीन चार पाँच कैसे लिखा है, हमने क्या किया है, तो जो बटे में जो संख्या दी है इसका और इसका हमने क्या किया है, एलसीएम लिया है, एक बटे चार और एक बटे तीन में जो तीन और चार है उसका एलसीएम लिया, उसी एलसीएम का गुणा हमने सभी के साथ कर दिया। गुणा करने के बाद हमने क्या किया है, जो संख्या बची उसको हमने इन्वेस्टमेंट मान लिया है। तो बारह हमारा एलसीएम आ रहा था, जिसमें से तीन रुपये ए का हिस्सा हुआ, चार रुपये बी का हिस्सा हुआ, तो बारह में से टोटल सात रुपये आप इन्वेस्ट कर चुके हो, तो बचा कितना है, पाँच रुपये, जो कि सी इन्वेस्ट करेगा। इसमें आपका क्या होगा, तो कैलकुलेशन कभी भी आपकी फ्रैक्शन में नहीं जाएगी, समझ में आई बात। तो ये फ्रैक्शन में नहीं जाएगा और टोटल इन्वेस्टमेंट हमारा हमें समझ में आ जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। ए कुल पूंजी का एक बटा तीन भाग एक बटे तीन समय के लिए, बी एक बटा दो भाग एक बटे दो समय के लिए और सी शेष पूंजी पूरे समय के लिए लगाता है। पहले मैं स्ट्रक्चर इसका जो बेसिक है वो बता देता हूं कि ए ने एक बटा तीन भाग कितने समय के लिए लगाया है, एक बटे तीन समय के लिए, बी ने एक बटे दो भाग एक बटे दो समय के लिए और सी ने शेष पूंजी पूरे समय के लिए। अब यहां पर सी का ना तो आपको समय पता है ना पूंजी पता है, तो पूंजी तो मैंने बता दिया शेष पूंजी कैसे निकालते हैं। समय का ध्यान रखना, लैंग्वेज में क्या दे रहा है वो पूरे समय के लिए। अगर आप फ्रैक्शन में इसको करते हो सवाल को, तो फ्रैक्शन में आपको पूरा समय मतलब एक समय, पूरा समय मतलब जो भी आपका टोटल समय है वो क्या माना जाएगा, एक माना जाएगा। कारण क्या है, उसने शेष समय नहीं बोला है और स्टूडेंट यही गलती यहां पर कर देता है। वो क्या करता है, तो शेष समय निकाल देता है। तो समय शेष थोड़े बोला उसने, उसने बोला है पूरा समय, मतलब शुरू से आखिरी तक। अब शुरू से आखिरी का मतलब हम एक साल मान रहे हैं, तो एक साल का ही तो ये आप एक बटा दो ले रहे हो, मतलब आधा साल, और उसी एक साल का एक बटा तीन साल, तो इसलिए हम टोटल समय कितना मान रहे हैं, एक मान रहे हैं। पूंजी है, निकालने का तरीका क्या है, वही माइनस करके। अब आप खुद देखो यहां पर अगर माइनस करके ले जाओगे तो पूरा सॉल्यूशन आपका फ्रैक्शन में चलेगा। तो यहां पर क्या करना है, तो दोनों ही केस में बता रहा हूं, समय और पूंजी के केस में आप दोनों में एलसीएम ले लो। तीन और दो का एलसीएम लोगे कितना आएगा, छह आएगा। कितना आएगा, छह आएगा। उस छह को हम मान लेते हैं टोटल इन्वेस्टमेंट, जो पूंजी है वो कितनी आपकी, छह रुपए। अब छह रुपए हैं तो ए का भाग कितना होगा, तो एक बटा तीन किसका, छह का, तो ये हो जाएगा दो रुपए। बी कितना कर रहा है, तो एक बटा दो किसका, छह का, कितना आ जाएगा, तीन रुपए। सी कितना कर रहा है, तो सी कुल पूंजी में से जो ए और बी ने लगा दी है उसके बाद बचा हुआ जो है वो सी लगा रहा है, तो तीन और दो पांच रुपए इसने लगा दिए हैं दोनों ने मिलकर, तो एक रुपया बचा है वो सी लगा देगा। तो यहां पर सी का इन्वेस्टमेंट कितना आ गया, एक रुपए।
समय के लिए भी आपको सेम यही तरीका यूज करना है कि समय में भी क्या करो, तो ये तो पूंजी थी, अगर समय की बात करें तो समय को भी हम क्या करेंगे तो एलसीएम उसका भी कितना लेंगे हम छह, क्योंकि दो और तीन है। ए का अगर देखा जाएगा समय तो एक बटा तीन, तो ये भी दो, हम छह महीने अगर मान लेते हैं तो ये दो महीने तक किसने लगाया, ए ने, तीन महीने तक बी ने, और सी क्या कर रहा है, तो सी का ध्यान रखना, यहां पर एक मत लिख देना, सी पूरे समय लगा रहा है, पूरा समय मतलब छह महीने जो आप एलसीएम लेते हो। तो दोनों को आपको एलसीएम के थ्रू सॉल्व करना है, इतना लिखना नहीं पड़ता है। आप जब एग्जाम में सॉल्व करोगे आपको बस सीधे सीधे समझ में आ जाएगा कि छह एलसीएम है तो छह का एक बटा तीन दो होता है, एक बटा दो तीन होता है, तो बचा कितना है आपका केवल एक रुपये। इधर लिखोगे तो पूरा समय मतलब यहां पर आपका छह आएगा। तो यहां क्या बनेगा आपका, अगर यहां पर आप इसका स्टेप लिखोगे तो हमने जो बनाया है ए कितने रुपए लगा रहा है, तो ए लगा रहा है उस छह रुपए का एक बटा तीन मतलब दो रुपए, बी लगा रहा है एक बटा दो किसका, छह का मतलब तीन, तो पांच रुपए दोनों ने मिलके लगाए तो एक रुपए बचा वो सी लगा देगा। समय की बात की जाए तो समय के लिए भी क्या है, ए पूरे समय का एलसीएम कितना आया, छह आया, तो छह का एक बटा तीन समय तक लगाएगा मतलब दो महीने तक, बी तीन महीने तक, सी छह महीने तक। यहां एक मत लिख देना, समय के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बार बार मैं सी के यहां आके अटकता हूं, मतलब आपको बताता हूं जब भी सी का समय बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ऐसे सवालों में जब सी को कहीं भी वो बाद में ला रहे हैं या फिर उसके लिए कुछ बोला जा रहा है तो वो कहीं ना कहीं आपको कंफ्यूज जरूर करेगा। क्लियर है? तो यहां ये आपका तरीका होना चाहिए। अब इसको सॉल्व जब करोगे आप तो यहां पर आपका रेशो बनाने के लिए ज्यादा दिक्कत आपको नहीं होगी। बस कैंसिल कर दो जो कैंसिल हो रहा है, नहीं अगर हो रहा है तो गुणा कर दो सीधे सीधे। ये हो जाएगा चार, ये नौ और ये छः, मतलब आपका ए अनुपात बी अनुपात सी कितना आएगा, चार अनुपात नौ अनुपात छः, कुल कितना हो रहा है उन्नीस, और इसी उन्नीस का मान सवाल आपको अड़तीस हजार रुपये बता रहा है। तो एक रेशो बराबर उन्नीस दूना अड़तालीस मतलब दो हजार रुपये। किसका हिस्सा पूछा है, तो ए और बी के हिस्से का योग क्या होगा, तो ए और बी का हिस्सा अगर देखोगे तो चार और नौ है, तो चार और नौ कितना आ जाएगा तेरह, तो तेरह गुणा में दो हजार, तो कुल कितना आ गया आपका छब्बीस हजार रुपये। तो ये आपका योग है छब्बीस हजार रुपये, मतलब डी आपका आंसर होगा। समझ में आया? तो ये तरीका आपको यूज करना है। फ्रैक्शन में कभी मत ले जाना, फ्रैक्शन में जैसे ही आप ले जाओगे कहीं ना कहीं आप क्या करोगे तो फ्रैक्शन के अंदर कैलकुलेशन लंबी कर दोगे। आप एलसीएम मेथड का यूज करो, एलसीएम ले लो और इस तरीके से इसको सॉल्व करो। क्लियर हुआ? आगे बढ़े।
अगला सवाल है आपका, ए कुल पूंजी का एक बटे छः भाग एक बटे छः समय के लिए, बी एक बटे तीन भाग एक बटे तीन समय के लिए और शेष पूंजी सी पूरे समय के लिए लगाता है। सेम सवाल है। अब इसको कैसे करना है, तो यहां पर जब लिखोगे आप तो कैसे करोगे, तो ये क्या दिख रहा है आपको, छः और तीन, छः और तीन, चाहो तो छः और तीन का एलसीएम छः होता है, तो ए का भाग कितना हो जाएगा, एक बटा छः किसका, छः का, मतलब एक रुपये लगा रहा है ए। बी क्या कर रहा है, तो एक बटे छः का एक बटे तीन भाग किसका, छः का, तो ये कितना हो जाएगा आपका दो, तो यहाँ आपका दो आ जाएगा। टोटल पूंजी कितनी मान रहे हैं हम, छः, छः में से दो और एक तीन रुपए अगर ए और बी ने लगाया तो तीन रुपए बचेगा जो सी लगा देगा, शेष पूंजी बता रहा है। अब इधर जब लिखोगे तो आप देखो सेम डाटा आपको दिख रहा है छः और तीन, तो इसे जब आप सॉल्व करोगे तो यही तो एक स्टेप यहां पर भी बनेगी, तो इसका मतलब यहां पर एक और यहां पर दो आएगा, बस यहां पर तीन नहीं आएगा। यहां पे कितना आएगा, तो आप ये समझ गए होंगे, मैंने बोला है पूरा समय मतलब छह आएगा। अब इसको जब सॉल्व करोगे तो यहां पर कोई भी कैंसिल नहीं हो रहा है, तो एक चार और अट्ठारह, तो ए अनुपात बी अनुपात सी एक अनुपात चार अनुपात अठारह, कुल कितना हो जाएगा, तो इसे जब आप ऐड करोगे दिया जाएगा आपका कितना, आठ चार बारह, मतलब बाईस और एक तेईस रुपए। और इसी तेईस का मान सवाल आपको कितना बता रहा है, छियालीस हजार रुपये। तो यहां से एक रेशो बराबर कितना आ जाएगा, दो हजार रुपये। यदि एक रेशो बराबर दो हजार है तो बी का हिस्सा आपको बताना है, तो बी का हिस्सा हो जाएगा इंटू दो हजार, कितना आएगा, आठ हजार रुपये। तो ये आपका आंसर होगा। समझ में आई चीजें, क्या किया हमने, तो इंपॉर्टेंट चीजें क्या है इसके अंदर, फ्रैक्शन को कभी भी यूज मत करो। इस सवाल में आप करके देखना, फ्रैक्शन में ये सवाल थोड़ा लेंदी ही मिलेगा आपको, क्योंकि जब शेष पूंजी निकालोगे, समय की बात करोगे, एक लिखोगे, गुणा करोगे, फिर फ्रैक्शन में बनेगा और उसमें फिर एलसीएम लेके वापस सॉल्व करोगे, तो एलसीएम तो आपको लेना ही है, तो क्यों ना हम एलसीएम को पहले ही ले लें। पहले लेने से क्या होगा, तो हमारा कैलकुलेशन थोड़ा ईजी हो जाएगा, रेशियो आपको डायरेक्ट सही उसमें मिल जाएगा। आई बात समझ में? तो यहाँ जो है ये रेशियो जो है किस तरीके से निकालना है ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान रखिएगा। ये वाला तरीका बहुत इजी है और बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पर भी फ्रैक्शन होता है वहां पर ये तरीका आप यूज कर सकते हो। हर जगह की मैं बात कर रहा हूं, केवल यहीं के लिए नहीं। आगे भी आगे अगर कहीं किसी परसेंटेज सिंप्लीफिकेशन में भी कहीं भी अगर आपको ऐसा कोई सवाल मिलता है, आप उसको एलसीएम लेके सॉल्व करना बहुत ईजीली सॉल्व हो जाएगा, आपकी कैलकुलेशन बहुत ईजी हो जाएगी। ठीक है, तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। आप इसमें सॉल्व कीजिएगा, कुछ सवाल और बाकी हैं, छोटे-मोटे कॉन्सेप्ट बचे हैं, अब उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।